भारत के लोगों की मन की बात का मोदी रथ कार्यक्रम का आचार संहिता लगते ही समापन हो गया है। लोगों की मन की बात सीधे पीएम मोदी तक पहुँचे, इसके लिए हमीरपुर संसदीय क्षेत्र में मोदी रथ ने भ्रमण किया और करीब पचास हजार लोगों के मन की सीधी बात पहुँचाने का काम किया। हमीरपुर संसदीय क्षेत्र के मोदी रथ के प्रभारी नरेंद्र अत्री ने दावा किया कि लोगों ने अपने मन की बात और भावना को बताया है और इन चुनावों में बीजेपी को सीधा इसका लाभ मिलेगा। भारत के मन की बात हमीरपुर संसदीय क्षेत्र प्रभारी एवं भाजपा सह प्रवक्ता नरेंद्र अत्री ने कहा कि देश भर में 300 रथ अभियान में चले हुए थे, जिसका समापन हमीरपुर में हुआ है। उन्होंने बताया कि पूरे संसदीय क्षेत्र में रथ में आम जनता के मन की बात को मोदी तक पहुँचाने का काम किया है। अत्री ने बताया कि आने वाले समय में सरकार में क्या होना चाहिए, इसके लिए लोगों ने अपने सुझाव भी प्रेषित किए हैं। अत्री ने कहा कि मन की बात रथ का शानदार प्रभाव जनता पर पड़ा है, क्योंकि इस तरह की लोगों के सुझाव लेने की पहल की गई थी। उन्होंने कहा कि सांसद अनुराग ठाकुर के प्रयासों को भी जनता ने मोदी रथ के माध्यम से सराहा है, जिसका सीधा लाभ इन चुनावों में भी मिलेगा।
के मन की बात मोदी जी के साथ एक अभियान, एक रथ यात्रा भारतीय जनता पार्टी ने राष्ट्रीय स्तर पर चलाई। पूरे देश भर में 300 रथ इस अभियान में शामिल हुए। हिमाचल के हमीरपुर संसदीय क्षेत्र में भी ये रथ पहुँचा और 5 फरवरी को हमीरपुर संसदीय क्षेत्र के जिला ऊना के मुख्यालय से प्रदेश के सम्मानीय अध्यक्ष श्री सतपाल जी ने इस रथ को हरी झंडी देकर रवाना किया। पूरे संसदीय क्षेत्र में ये रथ घूमा और सभी विधानसभा क्षेत्रों के कोने-कोने से गुजरते हुए इस रथ ने आम जनमानस के मन की बात को मोदी जी तक पहुँचाने का काम किया है, क्योंकि इसके अंदर जो टैब था उससे सीधी बात जो थी केंद्रीय कार्यालय में होती थी। आम जनमानस अपनी बात जो था, आम जनमानस क्या चाहता है कि आने वाले समय में जब एक बार फिर से मोदी जी की सरकार बनेगी तो क्या नीतियाँ रहनी चाहिए आम जनमानस को लेकर। और इसके साथ साथ भारत भारतीय जनता पार्टी का जो संकल्प पत्र तैयार होगा वो भी इन्हीं सुझावों पर, जो टैबलेट मैंने कहा और जो सुझाव पेटिकाओं के माध्यम से सुझाव आम जनमानस के जाएँगे, उन्हीं को आधार मानकर भारतीय जनता पार्टी अपने अगले लोकसभा चुनावों के लिए जो संकल्प पत्र तैयार करेगी उसको आधार बनाएगी। बहुत शानदार इस रथ का प्रभाव पड़ा। आम जनमानस ने बड़े उत्साह के साथ अपने, अपनी भावनाओं को रिकॉर्ड कर भेजा और सराहना की मोदी सरकार की नीतियों की। और एक विशेष बात जो आम जनमानस से देखने को मिली संसदीय क्षेत्र में के कोने-कोने में जब रथ घूमा तो आम जनमानस ने अपने सांसद श्री अनुराग ठाकुर जी के प्रयासों की सराहना की, उनकी कार्य पद्धति की सराहना की और जो उनकी विशेष योजनाएँ जो भी हमारे संसदीय क्षेत्र में चल रही हैं, शायद ही भारत के किसी दूसरे संसदीय क्षेत्र में इस तरह की पहल किसी सांसद ने की हो, जैसे सांसद खेल महाकुंभ, सांसद मोबाइल अस्पताल योजना और सांसद विश्व भ्रमण मेधावी छात्रों के लिए जो योजना है उसका बहुत ही सकारात्मक प्रभाव हमारे संसदीय क्षेत्र में पड़ा है और आम जनमानस ने इन इस पहल की खूब सराहना की है। देखिए, आंकड़ा, इसमें कोई स्पष्ट आंकड़ा हमारे प्रदेश कार्यालय में इसकी समीक्षा चल रही है, क्योंकि पिछले कल ही रथ यात्रा ये पूरी हुई है। पर एक अनुमान के अनुसार लगभग पचास हजार जो पचास हजार जो आम जनमानस थे, उन्होंने इस रथ के माध्यम से अपना विचार रथ में रखा है। निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी अपना पिछला रिकॉर्ड दोहराएगी। चार बटा चार का जो लक्ष्य भारतीय जनता पार्टी ने हिमाचल प्रदेश में रखा है, उसको पूरा करेगी।